Hello friends, welcome to all exam place, I am Rohit इस वीडियो में हम देखेंगे केलेंडर के बारे में इसे काफी कोशन आ जाते हैं SSC में और दूसरे competitive exam में जैसे की UPSC और railway हो गया तो हम देखते हैं केलेंडर के बारे में पहले तो मैं इस वीडियो में बात करूँगा लीपियर की देखें सबसे पहले मैं बात करूँगा केलेंडर में दो टाइप के कोशन पूछे जाते हैं एक तो पूछा जाता जब आपको reference दिया हो जैसे मैंने बूला 21.09.2013 को सोन बार था यानि मंडे था तो बताइए 22.08.2012 को क्या होगा तो इसमें एक reference दिया गया आपको कि इस दिन ये दिन था तो दूसरे दिन क्या होगा ठीक है एक type का question ये होता है second type का question होता है जिसमें direct बोल देता है direct बोल देगा की 15.08.1947 को क्या था तो ये बिना reference का question है ठीक है तो हम दोनों देखेंगे इस video में question कैसे solve करना है पहले हम बात करेंगे इससे पहले लीपियर की लीपियर क्या होता है उसके बाद फिर हम यह वाला question देखेंगे फिर next video में हम discuss करेंगे बिना reference वाले question को तो start करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ leap year leap year क्या होता है ऐसा साल जिसमें 366 दिन hoop वो हमारा कहलाता है leap year और ये हर 4 साल में एक बार आता है हर 4 year में एक बार रेपीट होता है ठीक है, अब देखिए leap year check कैसे करेंगे तो leap year को check करने के लिए 3 step होते हैं step first आप उस year को divide करें 4 से अगर वो divide हो जाता है तो वो leap year होगा leap year होगा ठीक है अगर फिर check करेंगे हम 100 से अगर वो divide हो जाता है 100 से तो यहाँ confusion आजाती हमें कि वो leap year होगा है या नहीं होगा तो उस confusion को दूर करने के लिए हम check करते हैं 400 से अगर 400 से finally वो divide हो जाता है finally divide हो जाता है तो वो क्या होगा leap year होगा ठीक है leap year होगा अब leap year होगा example के तौर पे मैंने लिखा 2000 यह 4 से divide हो जाएगा हाँ हो जाएगा leap year है लेकिन 100 से दिवाइड होगा हो रहा है 100 से दिवाइड तो यह leap year हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है फिर हमने check किया 400 से अब देखे 400 से यह दिवाइड हो जाएगा हाँ हो जाएगा तो 2000 क्या होगा leap year होगा अब example के तौर पर मैंने लिया 1700 यह 4 से divide तो हो रहा है तो leap year होगा क्या अब हम check करेंगे 100 से 100 से divide हो रहा है हाँ हो रहा है अब यहां आगई confusion अब देखे 1700 जो की 400 से divide करेंगे तो होगा क्या 17 बटे 4 नहीं होगा तो 1700 क्या होगा leap year नहीं होगा आया समझ में कुल मिला कि 4 से check करने पर हमें पता चलता है कि leap year होगा की नहीं होगा बट अगर वो 100 से divide हो जाता है तो यहां confusion आती है अगर वो 100 से divide नहीं हो रहा है और 4 से divide हो गया है तो leap year definitely होगा example के तौर पर है 1992 अब देखें 4 से divide हो जाएगा लाज के two digit अगर 4 से divide है तो पूरा number भी 4 से divide होता है यह divisalty rule कहता है हमें तो 4 एकम 4, 4 पिया 12 हो जा रहा है divide तो यह क्या होगा leap year definitely होगा मतलब process क्या है इसमें यह देखना है हमें ठीक है process यह है इसमें कि अगर 4 से divide हो जाता है अब देखिए अब देखिए यह जो leap year हुआ मैंने बताया आपको जैसे 1700 है तो यह leap year होगा क्या अब देखिए 1700 leap year नहीं होगा क्योंकि यह 4 से divide तो हो रहा है लेकिन 100 से divide हो रहा है तो confusion आ रही है अब हम check करते है 400 से 400 से यह divide नहीं हो रहा है तो जैसी बात यह leap year नहीं होगा तो कुल मिला कि आपको करना क्या leap year निकालने के लिए सबसे पहले तो आप 4 से check करेंगे अगर उससे divide हो जाता है तो वो leap year definitely हो सकता और नहीं भी हो सकता अगर फिर हमने check किया 100 से अगर वो divide नहीं हो रहा है तो definitely leap year होगा क्योंकि वो 4 से divide हो चुका है अगर वो divide हो रहा 100 से तो हम check करेंगे 400 से finally अगर इससे वो divide हो जाता है तो leap year होगा वरना वो leap year नहीं होगा ठीक है तो यह आपको clear cut समझ आ चुका है example के तौर पे मैंने लिखा 1,7,0,4 यह 4 से divide हो जाएगा 100 से तो होगा नहीं तो यह leap year है ठीक है क्योंकि आकरी दो digit क्या है यहाँ पे वो है तो यह divide हो जाएगा 4 से अब मैंने देखा 1800 अब 1800 में देखे यह double 0 है यह 4 से divide हो जाएगा last में लेकिन आप इसको 100 से divide करेंगे तो यह हो जाएगा फिर confusion आगई फिर आप इसको 400 से divide करेंगे तो क्या होगा 400 से divide नहीं होगा तो 1800 leap year नहीं होता है तो याद रखिएगा example के तौर पर 1996 यह 4 से divide हो जाएगा हो जाएगा leap year है 100 से नहीं होगा तो कुल मिला के आपको check करना है अगर वह 4 से divide होता है तो leap year definitely हो सकता है बट अगर वह 100 से हो रहा है तब आपको क्या करना है 400 से check करना है तो इस वीडियो में मैंने बात की leap year क्या होता है next वीडियो में मैं calendar से related question के बारें बात करूँगा और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो please इसे like करें share करें और मेरे channel को subscribe करें और भी ऐसे वीडियो के लिए thank you